दोस्तों नमस्कार। इस समय Mumbai का मुकाबला चल रहा है रणजी ट्रॉफी मैच में और ये मुकाबला चल रहा है बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स Mumbai में और ये मुकाबला Hyderabad से है। और Ajinkya Rahane, जी हां, भारतीय cricket टीम के पूर्व कप्तान Ajinkya Rahane double century बनाने में कामयाब रहे। इस मुकाबले में उन्होंने 204 रन बनाए, दो सौ इकसठ गेंदों का सामना किया, 26 चौके लगाए और साथ ही 3 छक्के उन्होंने लगाए। तो इस तरह से ये एक अपडेट है Ajinkya Rahane का कि बल्ले से देखने को मिला है, जहां उन्होंने डबल सेंचुरी बनाई है और चौथे विकेट के लिए उन्होंने Sarfarz के साथ एक सौ छियानवे रन की पार्टनरशिप की है। और इससे पहले उन्होंने तीसरे विकेट के लिए Yashasvi Jaiswal के साथ 206 रन की पार्टनरशिप की तो और Mumbai को बहुत ही मजबूत स्थिति में पहुंचा दिया है। Mumbai साढ़े छह सौ रन के बहुत करीब है। लंच के का वक्फा हो चुका है, लंच के बाद का खेल इस समय चल रहा है। और हम आपको याद दिला दें कि साउथ अफ्रीका दौरे पर 3 टेस्ट मैच में सिर्फ एक ही हाफ सेंचुरी बना पाए थे और जिसके वजह से उन्हें अपने टीम से अपना स्थान गंवाना पड़ा। और उसके अलावा इंग्लैंड में जब भारतीय टीम का दौरा था तो 4 टेस्ट मैचों में भी Ajinkya Rahane सिर्फ एक हाफ सेंचुरी बना पाए थे। और इसके अलावा जब इंग्लैंड की टीम भारत आई थी तब भी उनके बल्ले से केवल एक हाफ सेंचुरी निकली थी, यानी उनका लगातार खराब फॉर्म चल रहा था, क्योंकि मेलबर्न में उन्होंने एक सेंचुरी बनाई थी लेकिन उसके बाद से लंबे समय तक उनको टीम में वो परफॉर्म नहीं कर पा रहे थे, जिसकी वजह से उन्हें अपनी टीम से स्थान खोना पड़ा। अब उनको भारतीय टीम में दोबारा वापसी करने के लिए निश्चित तौर पर अच्छा प्रदर्शन करना होगा डोमेस्टिक cricket में, और वो शानदार प्रदर्शन कर भी रहे हैं। और Hyderabad के खिलाफ डबल सेंचुरी बनाने के साथ ही उन्होंने अपने इरादे भी जाहिर कर दिए हैं। आ, ये पूर्व कप्तान भी रहे। 2017 में ऑस्ट्रेलिया के दौरे पर आपको याद होगा जब virat kohli वापस लौट आए थे पहले टेस्ट मैच के बाद, पिंक बॉल टेस्ट के बाद, तो उन्होंने कप्तानी की कमान संभाली थी। अफगानिस्तान के खिलाफ भी ये कप्तान थे, तो जाहिर सी बात है इन्हें भविष्य का कप्तान भी माना जा रहा है। और कप्तान बनने के लिए ज़रूरी है पहले तो भारतीय टीम में जगह पाना, और भारतीय टीम में जगह उन्हें तभी मिलेगी जब वो डोमेस्टिक cricket में इसी तरह का लगातार अच्छा प्रदर्शन करते रहेंगे। आप क्या सोचते हैं, कितने रोमांचित हैं आप Ajinkya Rahane के इस प्रदर्शन से? अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर दें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।